Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि border के बाद हम किस तरह से फंदे बढ़ाते हैं, वो आज आपको बनाना सिखाऊंगी, क्योंकि बहुत सारों को नहीं आते। border के बाद हम एकदम से फंदे बढ़ाते हैं। जैसे अगर स्वेटर आप चाहे लेडीज बना रहे हो या जेंट्स बना रहे हो, किसी भी तरह की स्वेटर बना रहे हो, उसमें हम border के बाद एकदम से फंदे बढ़ाते हैं। तो वो किस तरह से बता बढ़ाते हैं वो आज आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। स्वेटर का वीडियो भी आपको बहुत जल्द मिलेगा। ये चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जब भी आपके border की जो लेंथ है वो पूरी हो जाए, जितना भी आप चौड़ा border बनाना चाहते हो, जब आपकी border की लेंथ जो पूरी हो जाती है उसके बाद हम फंदे बढ़ाते हैं और ये राइट साइड से हम बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले देख लीजिए आपने कितने फंदे लगाए हैं और कितने फंदे आपको चाहिए। डिजाइन के हिसाब से जब आप डिजाइन डालोगे तो उसी के हिसाब से हम यहाँ पर फंदे बढ़ाते हैं और स्वेटर के हिसाब से, जैसे लार्ज, मीडियम, एक्सेल, इस तरह से हम इसमें बढ़ाते हैं साइज के हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए मैंने 86 स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं, तो मैं 100 स्टिचेस अब इसके ऊपर करने वाली हूँ। तो 100 का मतलब है मुझे यहाँ पर 14 स्टिचेस बढ़ाने पड़ेंगे। तो अब हम इनका डिवीजन करेंगे, थोड़े थोड़े पार्ट्स में इनको डिवाइड करेंगे ताकि हम जो है 14 स्टिचेस पूरे यहाँ पर बढ़ा सकें। बराबर बराबर फंदों के बाद आपको फंदा बढ़ाना है। तो यहाँ पर देखिए मैं पहले छह छह फंदे बढ़ा बना लूंगी, उसके बाद मैं सातवें फंदे पे बढ़ाऊंगी, तो मेरे फिर 14 स्टिचेस यहाँ पर बढ़ जाएंगे। तब हम यहाँ हमारे फिर ये 100 स्टिचेस होंगे। तो देखिए जब भी border पूरा हो जाए उसके बाद हम सीधा ही बनाते हैं। राइट साइड से हम सीधी बनाएंगे एक रो और रॉन्ग साइड से हम उल्टी बनाएंगे एक रो। उसके बाद हम फिर कोई भी डिजाइन सेट करते हैं। ठीक है, चलिए देखिए राइट साइड है, रो वन है जो फंदे जहां से हम फंदे बढ़ाएंगे। पहला फंदा सीधा उतारा, उसके बाद देखिए एक, दो, एज स्टिच के साथ हम काउंट करेंगे तो तीन हो गए, ये चार, ये पांच और ये छह। छह फंदे देखिए मैंने यहां पर बना लिए। अब सातवें फंदे के मैं एक के दो फंदे करूंगी। तो किस तरह से करूंगी देखिए, इस फंदे को पहले आगे की तरफ से बनाएंगे, फिर इसी फंदे को पीछे की तरफ से बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारा फंदा यहाँ पर एक बढ़ गया। फिर फिर से अगेन फिर से हम छह फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छह। अगेन आगे देखिए फिर से हम इस सातों फंदे के फिर से एक के दो फंदे बनाएंगे। ये देखिए आगे इसके बनाया, फिर इसकी इसी फंदे को पीछे की तरफ से बनाएंगे। तो ये हमारे फंदे यहाँ पर बढ़ जाते हैं। ठीक है, ये बहुत अच्छा तरीका होता है फंदे बढ़ाने का। तो इसी तरह से आपको डिवीजन करना है और जिस हिसाब से आपको फंदे चाहिए। अगर देखिए आपने 86 स्टिचेस लगाए हैं और आपको ज्यादा फंदे बढ़ाने हैं, 20 फंदे बढ़ाने हैं, तो आप पांच पांच फंदे बना लीजिए, फिर छठे फंदे के एक के दो बना लीजिए। इस तरह से आपको डिवीज़न करते जाना है। तो फिर से देखिए, छह फंदे बना लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ। फिर सातों फंदे के फिर से एक के दो करेंगे। पहले आगे की तरफ़ से बनाया और फिर पीछे की तरफ़ से बनाएँगे। तो पूरी हमने इसी तरह से ये रो कंप्लीट करनी है। इसी तरह से हमने ये पूरे फंदे बढ़ाने हैं। छह छह फंदे बढ़ाते, बनाएँगे, फिर उसके बाद सातों फंदे के फिर से एक के दो करेंगे। पूरी रो आप इस तरह से कंप्लीट कर लीजिए। इसी तरह से हम बढ़ाते जाएँगे। लास्ट में आपके देखिए यहाँ पर दो, चार, पाँच फंदे मेरे बच्चे हैं तो इनको मैं यहाँ पर सीधा बना लूँगी। अगर बाई चांस आपको लग रहा है आपके फंदे देखिए कम हुए, आपको ज़्यादा चाहिए और आपके फंदे कम हो रहे हैं तो हम नेक्स्ट रो में भी फंदे बढ़ा सकते हैं। देखिए अगर कम लग रहे हैं तो नेक्स्ट रॉन्ग साइड से भी आप बढ़ा सकते हो। जैसे मान लीजिए आपको हंड्रेड स्टिचेस चाहिए और आपके यहाँ पर नाइन्टी फोर ही हो रहे हैं तो सिक्स स्टिचेस आप इस रो में भी बढ़ा सकते हो। रॉन्ग साइड से वैसे ही आप दस पंद्रह स्टिच बना लीजिए, उसके बाद एक के दो कीजिए, उसी तरह से आप डिवाइड करके बढ़ा सकते हो। तो फंदे बढ़ाने का तरीका मैंने आपको बता दिया। अब रॉन्ग साइड से आपको पूरी रो उल्टी बना लेनी है, चाहे अगर फंदे कम हो रहे हैं। यहाँ पर मुझे लगता है मैंने, मेरे फंदे थोड़े से कम हुए हैं तो मैं यहाँ पर रॉन्ग साइड में भी बढ़ा लूँगी। तो सेम तरीका रहेगा, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा देखिए, ये उल्टे बनाऊँगी पहले, दो, तीन, चार, पाँच, छ सात, आठ, नौ, दस। ठीक है, उसके बाद देखिए हम आगे वाले फंदे को फिर से वैसे बनाएँगे। इसको देखिए पहले पीछे की तरफ़ से बनाएँगे। ये देखिए, इस तरह से आपने बनाना है। पीछे की बैक साइड से पहले बनाया, फिर हम इसको यहाँ से बनाएँगे। ठीक है, आगे से बनाएँगे। तो इस तरह से भी आप फंदे बढ़ा सकते हो। अगर आपको लग रहा है कम उस रो में फंदे बढ़े हैं तो इस रो में भी आप बढ़ा सकते हो। सेम तरीका वही रहेगा। तो इसी तरह से देखिए आप फंदे बढ़ाने का ये तरीका है। राइट साइड से हम देखिए सीधी ही डालते हैं border के बाद रो और रॉन्ग साइड से हम उल्टी ही डालते हैं। उसके बाद हम कोई भी डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। कैसा लगा प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।